बार्मेश शहर के रामनगर इलाके में बुधवार को घर के बाहर खेल रही बच्ची का एक्योग द्वारा पहरण कर दुशकर्म का प्रयास करने के बाद पूरे शेतर में संसनी फैल गई बच्ची के परीजनों ने महिला थाने में आरोपी जैराम प्रजापत के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है गुरुवार को महिला थाना पुलिस टीम ने मौके पर पहुँचकर मौका मायना कर परीजनों एवं पडोसियों से पुछताच की शेहर के सदर्थाना शेतर में घर के बहार खेल रही साथ वर्षिय मासूम बच्ची को एक युवक ने चौकलेट का लालच देकर घर के पास एक सुनसान मकान में ले जाकर दुशकर्म का प्रयास किया गनीमत रही की बच्ची के चिलाने की अवास सुन उसकी मा दोडी दोडी आई और सुनसान मकान में पहुँचकर मासूम को आरोपी के चंगुल से छुडाया इस दोड़ान आरोपी युवक बच्ची की मा को धका देकर हाथों में कपड़े लेकर नगना वस्ता में ही मोके से फरार हो गया घटनाकरम को लेकर मासूम के परीजनों ने महिला थाने पहुचकर मामला दर्श करवाया कि जैराम पुतर राउराम प्रजापत निवासी जैसार हाल निवासी बाड मेर मासूम बालिका को चौकलेट देकर निर्माना धीन मकान में ले गया जहां उसके साथ दुशकर्म का प्रयास किया खटनाकरम को लेकर आसपास के लोगी खटे हुए तो आरोपी जैराम और उसका भाई भेराराम गाड़ी में बैठ कर मोके से फरार हो गए मामले को लेकर आसपी राशी डोगरा पीडित बच्ची के पिता की और से मैला थाने में रिपोर्ट देने पर मुकर्मा दर्च करने की जानकारी देने के साथ मामले की जान शुरू करने की बात कही है कल शाम को बच्ची के पिता ने रिपोर्ट दी थी कि बच्ची और उसका भाई जब घर के पडोस में खेल रहे थे तो एक पडोस में रहने वाले बाबा ने उस बच्ची के भाई को दस रुपए दिये और चोकलेट लाने के लिए बेज दिया और उसके पाद वो बच्ची को लेकर एक सुने मकान के अंदर जो घर के पास ही बना हुआ है लेकर आ गया और बच्ची के कपड़े हटाने कपड़े हटाए और उसके साथ कुछ गलत हरकत करनी वाला था इतने में बच्ची चिल लाई और उसकी माँ और अडोसी पडोसी मह गटना के एक दिन बाद गुरुवार को महिला पुलिस आने की टीम ने घटना इस तलका सखन मुआयना किया, जिस निर्मानाधीर मकान में घटना हुई, वहाँ बारी की से तलाशी ली गई. बार्मेर में मासूमियत पर हैमानियत भरी निगाँ डालने के शेर के पहले मामले में अब पुलिस जल्द से जल्द आरोपी को धर्द अबोचने की बात कह रही है.